जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the Krishna classes में। तो दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ कि जो lab assistant का रिज़ल्ट है वो आ चुका है और काफ़ी क्वेश्चन अब आ रहे हैं agriculture को लेके। तो आज दोस्तों उनकी हम संशय को भी दूर करेंगे और uksssc की मंशा को बताएंगे कि वो agriculture का रिज़ल्ट कब तक निकाल सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों मैंने पहले ही कहा था, आप देखेंगे 5-6 दिन पहले की जो वीडियो है उसी में मैंने कह दिया था, शायद वो 10 तारीख की है या 11 की, उसमें मैंने बता दिया था आप सभी को कि lab assistant का जो रिज़ल्ट है और जो agriculture का रिज़ल्ट है, दो में से एक रिज़ल्ट आपको 15 के बाद कभी भी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये रिज़ल्ट आपके सामने है, lab assistant का रिज़ल्ट इन्होंने पहले दे दिया, अब agriculture का रिज़ल्ट रहा है तो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले जितने भी छात्र इसमें सिलेक्शन हो चुका है जिनका, उन सभी को मैं बता देता हूं कि आप सभी के लिए दोस्तों ये फाइनल रिज़ल्ट नहीं है, फाइनल रिज़ल्ट एक और आना है। लेकिन सभी को बधाइयाँ क्योंकि आपने एक पड़ाव पार कर लिया है, आखिरी पड़ाव अंतिम पड़ाव है। तो वहाँ के लिए दोस्तों आपको करना क्या है, अपने सबसे पहले तो डॉक्यूमेंट्स रेडी करने हैं बहुत अच्छी तरह से। आपकी DV होने वाली है बहुत जल्द, उसका भी नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। और उसके लिए आपको समय अभी मिल रहा है तो आप उससे पहले ही सारे आपके नेम चेक करिए, फादर्स नेम चेक करिए, एड्रेस अपना चेक करिए, 10th 12th और ग्रेजुएशन की मार्कशीट को आप सही से चेक कर सकते हैं। बाकी डोमिसाइल होता है दोस्तों, उसको भी आप चेक करिए पूरा। आप अभी DV के लिए खुद को प्रिपेयर करिए क्योंकि कभी-कभी क्या हो जाता है DV में भी स्टूडेंट्स बाहर हो जाते हैं। बाकी दोस्तों ऐसा है जिनका सिलेक्शन नहीं होगा, फाइनल लिस्ट में नाम नहीं आएगा, उनको भी चिंता करने की बात नहीं है। वो भी आप एक तरह से कह सकते हैं कि आपका भी एक तरह से सिलेक्शन हुआ है, बस फाइनल लिस्ट में नाम आना बाकी है। थोड़ी सी मेहनत आपके लिए भी और आपको करनी है। तो साथ ही साथ दोस्तों मैं आप सभी को बता देता हूँ, कुछ छात्र ऐसे हैं, बल्कि मेरे इंस्टीट्यूट के जो मेरे से क्वेश्चन लेके गए थे, जिनको हमने क्विज़ करवाए थे, वहाँ से भी दोस्तों काफ़ी स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हुआ है, अभी डबल लिस्ट में है। लेकिन कुछ ऐसे हैं जिनका नाम जीव विज्ञान में भी आया है, जंतु विज्ञान बोलो आप, वनस्पति विज्ञान, दोनों में आ रखा है, ठीक है। और शायद ये 35-36 के आसपास टोटल है, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स हमारे उससे भी है, तो उन सभी को भी बधाइयाँ कि आपने दो उसमें एक साथ नाम लेकर आए हैं। हम उम्मीद तो ये करेंगे दोनों में आपका सिलेक्शन हो जाए। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप तक ये वीडियो पहुँच रही है lab assistant की, तो आप अपने नंबर्स, अगर आपको लगता है फाइनल कहाँ तक जा सकती है, तो आप अपना आइडिया के अकॉर्डिंग नंबर कमेंट्स में डाल दीजिए कि आपका सिलेक्शन हुआ है और आपके मार्क्स इतने हैं। फिर आप सभी लोग खुद ही देख पाएंगे कमेंट्स में कि आपके एक्चुअल मार्क्स कहाँ जा रहे हैं और जो कम मार्क्स है वो कितने जा रहे हैं, तो आपको एक आइडिया लग जाएगा। क्योंकि होता है ना, अब सभी मैसेज आ रहे हैं कि सर मेरे इतने हैं, अब फाइनल में होगा नहीं होगा, तो उससे आइडिया थोड़ा सा लगाना मुश्किल है क्योंकि उसमें सिर्फ और सिर्फ मेरे जो छात्र है वही है। लेकिन जहाँ तक वीडियो पहुँच रहा है वहाँ तक शेयर करिए इस वीडियो को और सभी को बोलिए कि आप कमेंट्स में नंबर डालिए, उससे आपको ऑटोमेटिकली आइडिया हो जाएगा। कोई आपसे 20 नंबर 30 नंबर पीछे है तो मतलब आपका कंफर्म हो जाएगा, जो ज़्यादा पीछे वो भी फिर क्या है अपना पढ़ाई करते रहेगा, तो सबके लिए वो बेनिफिट होने वाला है। लेकिन जो मैसेज डालने वाले हैं वो आप सभी तक ज़रूर, जितने भी छात्र हैं सभी तक इस वीडियो को पहुंचाइए और फिर कमेंट्स सभी करिए। नंबर आपके जितने भी है, अगर आपका सिलेक्शन हुआ है तो आप कमेंट्स ज़रूर करिएगा, ये आपके लिए ही बेनिफिट है। अगर आप ये सोच रहे हैं हम कमेंट्स देखते हैं और ख़ुद के नहीं डालेंगे तो उससे क्या होगा, मोस्टली स्टूडेंट्स नहीं डालेंगे, ठीक है। 2-4 कमेंट्स देख के आइडिया नहीं लगने का। जितने भी आप स्टूडेंट्स हैं जिनका भी सिलेक्शन हुआ है वो सभी कमेंट्स ज़रूर करिए, तभी दोस्तों पता चलेगा कि कहाँ पे मेरिट रुकी है, क्योंकि इन्होंने कट ऑफ का नहीं दिया है। ये uksssc ने बहुत, आप बोल सकते हैं, गलत चीज़ है, इसका हम तो खुला विरोध कर ही रहे हैं। इस चीज़ को लेके भूख हड़ताल भी अभी शुरू हुई है, लेकिन आप सभी को भी इसका विरोध करना है। हो सके तो uksssc को कॉल मैसेज करके बताइए कि आप कम से कम कट ऑफ तो दीजिए कि कट ऑफ कहाँ है। आप मार्क्स सबके नहीं दिखाना चाहते, नहीं दिखाइए, लेकिन कट ऑफ तो आपको दिखानी ही चाहिए। हर चाहे फिजिक्स की हो, हर सब्जेक्ट की आप कट ऑफ दिखाइए, ये आप सभी को ज़रूर वहाँ पे मुद्दा रखना चाहिए। तो ये तो दोस्तों lab assistant वाला है। अब दोस्तों agriculture वाले कह रहे हैं कि हमारा रिजल्ट कब आएगा। मैंने बता दिया था कि 15 के बाद कभी भी रिजल्ट आएगा लैब का। अब दोस्तों लैब का क्योंकि रिजल्ट आ गया है तो agriculture वालों को मैं बता देता हूँ, uksssc का नेक्स्ट जो रिजल्ट है, जहाँ तक मुझे लगता है 99.9% agriculture का आने वाला है। और ये रिजल्ट दोस्तों आपको 25 के बाद कभी भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। 25 में बता रहा हूँ, 25 के बाद कभी भी देखने को मिल सकता है। आगे 20 अक्टूबर तक भी जा सकता है ये मामला, लेकिन आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है। देखो दोस्तों, आपको काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हो गए, आप एक्यूरेट डेट नहीं देते, ये नहीं करते। देखो दोस्तों, मैं बिल्कुल भी नहीं देता, क्योंकि वो uksssc है, सरकारी संस्था है, सरकारी विभाग है। वहाँ पे अगर एक सिग्नेचर भी रिजल्ट करने से पहले सब कई चीज़ों के सिग्नेचर होते हैं, कई जगह फाइल जाती है, अगर वहाँ फाइल नहीं पहुँची इस टाइम से, या वहाँ पे जो कर्मचारी है, जो ऑफिसर है, वो छुट्टी में चले गए, तो वहाँ पे टाइम लगता है दोस्तों। प्रोसीडिंग इस तरह से नहीं होती कि आज करना है मतलब आज करना है, ये वाला सिस्टम नहीं होता। सरकारी विभाग है, समय लगता है। इसलिए मैं पूरा 20 से 25 दिन का समय दे देता हूँ, कुछ भी हो सकता है और वो चीज़ वही कर सकता है, ऐसा रहता है। ठीक है, आप अगर वहाँ पे सचिव के साइन होने हैं या अध्यक्ष के साइन होने हैं किसी चीज़ पे, किसी शीट पे, तो वो उनके ही होने हैं। अगर वो उपस्थित नहीं है या किसी कारणवश मीटिंग में व्यस्त है, कहीं और किसी और मुद्दे पे व्यस्त है, किसी और चीज़ पे डिस्कस कर रहे हैं, तो वो चीज़ें डिले कर देती है। उसके लिए ये नहीं कि आज तो आज ही करना है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये चीज़ें तब होती है जब आगे इलेक्शन बिल्कुल सर पे रहते हैं और वैकेंसियाँ निकालनी होती है कि नहीं भाई काम करना है, आगे ज़रूर करना है, क्योंकि सरकार का वहाँ पे प्रेशर रहता है। लेकिन अभी ऐसा कोई प्रेशर नहीं है, तो इसलिए चीज़ें डिले हो जाती है। मैं आपको अभी बता देता हूँ, इसलिए थोड़ा सा मैं बता रहा हूँ, 25 के बाद अगले 20 तक कभी भी आ सकता है। आप 20 तक वेट करिए, 20 अक्टूबर तक कभी भी आपका रिजल्ट देखने को मिलेगा। ये मैं आज फाइनल बता रहा हूँ आप सभी के बीच, ठीक है। बाकी अगर ऊपर से कुछ पैंच आ जाता है, जैसे आप देखेंगे agriculture डिपार्टमेंट से कोई या फिर हाई कोर्ट से कुछ दिक्कत आ जाए, तो वो अलग चीज़ है। लेकिन uksssc की तरफ से दोस्तों 25 से 15 अक्टूबर के बीच आपको ये रिजल्ट agriculture वाला देखने को मिलेगा, ये मैं कंफर्म बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये दोस्तों agriculture का अपडेट भी हो गया, lab assistant का अपडेट भी हो गया। बाकी दोस्तों आपको पढ़ाई करते रहनी है, आगे वैकेंसी आई है उसके लिए भी आप अच्छे से मेहनत करिए और अपना नाम जल्दी से जल्दी हमें भेजिए कि सर हमारा सिलेक्शन हो गया है। तो हमारी तरफ से भी दोस्तों आपके लिए बहुत बहुत बधाई रहेगी और उम्मीद करेंगे बहुत जल्द ये मैसेज हमें मिलेगा। तो दोस्तों अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।